हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा DHEA test क्या होता है, DHEA test कब करवाया जाता है, DHEA test की नॉर्मल रेंज क्या होती है, DHEA test कैसे होता है, DHEA test का प्राइस क्या होता है, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, DHEA test क्या होता है? DHEA test का full form dehydroepiandrosterone sulphate test होता है। DHEAS एक androgen यानी सेक्स हार्मोन है जो कि महिलाओं और पुरुषों दोनों में एड्रिनल ग्रंथि द्वारा बनाया जाता है। ये कुछ मात्रा में महिलाओं के शरीर में अंडाशय द्वारा और पुरुषों के अंदर वृषण द्वारा बनाया जाता है। ये हार्मोन puberty के समय पुरुषों में अन्य यौन लक्षणों के विकास में मदद करता है, जैसे आवाज़ गहरी होना और मांसपेशियां विकसित होना आदि। DHEAS का एक भाग अन्य प्रजनन हार्मोन्स में बदल जाता है, जैसे testosterone और estrogen hormone. DHEAS hormone प्राथमिक तौर पर एड्रिनल ग्रंथि द्वारा बनाया जाता है, इसीलिए इसे एड्रिनल की कार्य प्रक्रिया की जांच के लिए एक मार्कर की तरह उपयोग किया जाता है। एड्रिनल ट्यूमर और एड्रिनल हाइपरप्लाजिया का पता लगाने के लिए DHEA test से खून में DHEAS hormone के लेवल का पता लगाने के लिए किया जाता है। नंबर टू, DHEA test कब करवाया जाता है? डॉक्टर एंड्रोजन टेस्ट के साथ DHEA test करवाने की सलाह इन लक्षणों में दे सकते हैं, जैसे गंजेपन के कारण का पता लगाने के लिए, DHEAS hormone के अधिक ब्लीडिंग का कारण जानने के लिए, एड्रिनल ग्रंथि की कार्य प्रक्रिया की जांच के लिए, एड्रिनल ग्रंथि के बाहर के क्षेत्र में किसी ट्यूमर की मौजूदगी की जांच करने के लिए, कंजेनिटल एड्रेनल हाइपरप्लासिया की जांच करने के लिए। महिलाओं में इस टेस्ट की सलाह इन लक्षणों में दी जाती है, जैसे बाल झड़ना, मुहासे, स्तनों का आकार कम होना, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, बांझपन, एमेनोरिया, मुंह और शरीर पर अधिक बाल उगना। कभी-कभी DHEA test की सलाह जवान लड़कियों को भी दी जा सकती है। नंबर थ्री, DHEA-S test की नॉर्मल रेंज क्या होती है? फीमेल्स में इसकी नॉर्मल रेंज 18 से 19 साल के बीच में 145 से तीन सौ पंचानबे माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। 20 से 29 साल के बीच में पैंसठ से 380 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। 30 से उनतालीस साल के उम्र में 45 से 270 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 40 से उनचास साल के बीच में 32 से 240 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 50 से उनसठ साल के बीच में 26 से 200 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 60 से उनहत्तर साल के बीच में 13 से 130 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है।
उनहत्तर से अधिक उम्र तक 17 से 90 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में इसकी नॉर्मल रेंज होती है। अब आइए जानते हैं पुरुषों में इसकी नॉर्मल रेंज क्या होती है। 18 से 19 साल की उम्र तक 108 से 441 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 20 से 29 साल की उम्र में 280 से 640 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 30 से उनतालीस साल की उम्र में 120 से 520 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 40 से उनचास साल की उम्र तक पंचानबे से 530 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 50 से उनसठ साल की उम्र तक 70 से 310 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। 60 से उनहत्तर साल की उम्र तक 42 से 290 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। उनहत्तर साल से अधिक उम्र तक 28 से 175 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होता है। हर लैब की रेफरेंस रेंज अलग अलग हो सकती है, इसलिए रिपोर्ट का रिजल्ट जानने के लिए डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर फोर, DHEA test कैसे होता है? DHEA test के लिए नॉर्मली ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के वेन से लिया जाता है। इस टेस्ट को करवाने के लिए किसी खास प्रिपरेशन की आवश्यकता नहीं होती है। ये टेस्ट आप अपनी सुविधा के अनुसार कभी भी करवा सकते हैं। नंबर फाइव, DHEA-S test का प्राइस क्या होता है? DHEA-S test का प्राइस वन थाउजेंड रुपीज़ से फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ के बीच में हो सकता है। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.